वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आर एस सर के यूट्यूब चैनल पर। और हम सब लाइव हो चुके हैं एक नई क्लास के साथ में। ये जो क्लास आपका है मिशन 2021 का क्लास है, लेकिन ये जो क्लास होगा दंगल बैच हो चाहे मिशन 2021 हो, सारे बैचों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों? क्योंकि दंगल बैच में भी ये वाली क्लास मैंने नहीं करवाई है, मिशन 2021 में भी नहीं करवाई है, और बहुत शानदार कॉन्सेप्ट के साथ में एक ही क्लास के अंदर क्वेश्चन और प्रैक्टिस खत्म, मामला बिल्कुल साफ। ठीक है, तो फटाफट से मेरे सारे भाई बहन आ जाएं क्लास में। उसके बाद में स्टार्ट करते हैं आज का महत्वपूर्ण ये सेशन आप लोगों के लिए, जो है आपका क्लास नंबर 68। ठीक है, मिशन 2021 का क्लास नंबर 68 होगा। अनअकैडमी लर्निंग ऐप आप अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड करिएगा, ऐसा आइकन दिखेगा, उसको डाउनलोड करना और वहाँ पर आप कैटेगरी चूज करना NDA, air force, navy, X Y category. वहाँ पर फिजिक्स की प्रैक्टिस के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। सुबह 8 बजे क्लास आता है आर एस सर का, ये आता है आपके पास मिक्सअप क्वेश्चंस आते हैं, टोटल पेपर का आता है। मिक्स क्वेश्चंस के लिए सुबह 8 बजे जाइएगा और शाम को 8:30 बजे जो क्लास आपकी आती है वो क्लास आती है आपके topic wise revision, topic wise practice के लिए आता है। ठीक है, और ये स्पेशल क्लास है। स्पेशल क्लास का मतलब ये फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है, कोई भी बच्चा इसको देख सकता है। लेकिन अगर किसी बच्चे को प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना हो, पेड कोर्स परचेज करना हो, तो 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ के चार्जेज ये हैं। और ये कोड आपके पास है, अगर ये कोड अप्लाई करोगे तो 10% डिस्काउंट हो जाएगा। आपको जहाँ पे भी क्लास अनलॉक करने के लिए कोई कोड अगर आपको दिया जाए, कोई कोड आपको दिया जाए, तो ये वाला कोड आप यूज करें, चाहे वो स्पेशल क्लास हो चाहे प्लस की क्लास हो, किसी भी क्लास के लिए। प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना हो तो एक ही कोड से आप मैथ, फिजिक्स, इंग्लिश, रागा पूरे बैच, पर्टिकुलर कोर्स, सारी क्लासें एक ही कोर्स से आप परचेज कर पाओगे। ठीक है, सबका फायदा उठा पाओगे। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। इस टेलीग्राम पर 33,000 के आसपास बच्चों ने इसको ज्वाइन कर रखा है, क्योंकि क्लास का जो पीडीएफ होता है वो यहीं पे प्रोवाइड करवा दिया जाता है आपको। जो भी मैं बोर्ड पे लिखूंगा उसका पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, ज़रूर से ज्वाइन करिएगा। बहुत शानदार ये चीज़ होती है, बहुत बच्चे इसका फ़ायदा उठा रहे हैं, आप भी इसका फ़ायदा उठाएं। ये हमारी टीम है, टीम ऑफ आर एस जो तन मन धन से आपके सपनों को हकीकत में बदलने के लिए पूरा पूरा प्रयास कर रही है। सुबह से लेकर शाम तक टीम लगी हुई रहती है, संडे हो या मंडे, रोज नहीं डंडे, बस क्लास रोज होती है, क्लास रोज होती है। अब कल है गुरुजी संडे, आज है सैटरडे, तो आज भी गुरुजी मैराथन है, मैराथन क्लास है। कितने बजे? 2 पीएम पर आज। और उस क्लास के अंदर आर एस अग्रवाल का सॉल्यूशन होगा, आर एस अग्रवाल की बुक का सॉल्यूशन होगा 2 पीएम पर आपकी जो क्लास है उस क्लास में। और उसके अंदर होगा सर्किल से स्टार्ट होगा, है ना, क्योंकि मैंने लाइन एंड पॉइंट तो करवा दिया और मैं आज की क्लास के अंदर आपका सर्किल भी करा दूंगा और पैराबोला भी कवर करवा दूंगा। उसके दो क्लास आपकी हो रही है बस।
ये देख लीजिएगा, सुबह से लेकर शाम तक की हमारी जो टोटल क्लासें हैं वो क्लासेज का शेड्यूल कुछ इस तरीके से है, देख लीजिएगा बच्चा। सुबह से लेकर शाम तक की क्लासेज आपकी, ठीक है। सुबह सात बजे क्लास स्टार्ट हो जाती है इंग्लिश की, फिर आती है नौ बजे दंगल बैच मैथ्स की क्लास, दस दस के आती है आपके पास फिजिक्स की क्लास, ग्यारह बजे मैथ्स का कॉन्सेप्ट फिर से स्टार्ट हो गया मिशन 2021 की क्लास, बारह बजे आपके पास क्लास आती है इंग्लिश की, टू थर्टी पी एम पर आज क्लास नहीं आएगी, आज जो क्लास आपकी आएगी टू पी एम पर आएगी। ये थोड़ा सा चेंजेस आगे वाली क्लासों के अंदर हम कर देते हैं कि टू पी एम पर जो आपकी क्लास है, ठीक है, टू पी एम पर ये है आपका मैराथन, और वो मैराथन किसका, आर एस अग्रवाल बुक का, जिसमें सर्किल स्टार्ट होगा आज, ठीक है। चलो जी आ जाओ भाई, सारे के सारे बच्चे जो भी बच्चे क्लास में आ चुके हैं एक बार I love my parents का कमेंट कर दें, है ना। हाँ बेटा, सारे लिमिट्स अगर जहाँ पे आती है ना, लिमिट का क्वेश्चन आ जाता है, कई बार कंटिन्यूटी का आ जाता है। आपके मन में ये भ्रम है तो इसका तो मैं भी क्या करूं कि गुरुजी ये तो हमारे को अलग से टॉपिक नहीं दे रखा, बहुत सारे टीचर्स को पढ़ाते भी नहीं है, लेकिन हम तो सर छोड़ेंगे नहीं टॉपिक को, क्योंकि हम तो एनडीए वाइज भी आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। एनडीए के अंदर तो पक्का क्वेश्चन आता ही है। और अभी इस टॉपिक का ऐसा मैं भूत बनाऊंगा ना कि बिना पेन टिकाए आप कंटिन्यूटी के क्वेश्चंस आराम से कर पाओगे, आराम से, बिल्कुल स्मूथली। चलो जी, जो भी बच्चे क्लास में आ चुके हैं एक बार I love my parents का कमेंट कर दें। पेटी पैक होकर एक घंटे तक बैठ जाओ। कॉन्सेप्ट आपको दिल दिमाग के अंदर उतारने हैं, कॉन्सेप्ट दिल दिमाग में उतारने हैं। हर टाइप का क्वेश्चन कराऊंगा और कोशिश ये कराऊंगा बिना पेन टिकाए आप क्वेश्चन को सोल्व कर पाएं, लेकिन वो पहले कॉन्सेप्ट से आएंगे। आ जाओ आ जाओ, आज पहली ही क्लास है, लास्ट क्लास है, आज पहली क्लास है, लास्ट क्लास है, कंटिन्यूटी एक ही क्लास में खत्म आपका, कंटिन्यूटी एक ही क्लास के अंदर खत्म, ठीक है। हाँ जी, अभी तो मेरे सारे शेर जगह नहीं है, हैं? सारे शेर जगह नहीं है, बुला के लाओ अपने दोस्तों को, सहेलियों को, दोस्तों को, सबको बुला के लाओ भाई। कॉन्सेप्ट स्टार्ट होने वाले हैं, अगर आप आओ तो मैं स्टार्ट कर दूं, हैं? चलो जी <clears throat> स्टार्ट करते हैं आज का प्यारा सा कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए, और वो टॉपिक कंटिन्यूटी। कंटिन्यूटी कंटिन्यूटी का मतलब क्या होता है कि गुरुजी कंटिन्यूटी का मतलब होता है रेगुलरिटी। जैसे आर एस टीम की जो क्लासें हैं रेगुलर है ना, कंटिन्यू है, सेम वैसे की वैसे ही क्या होती है, कंटिन्यू होती है, है ना। आर एस टीम की क्लासें मंडे से लेकर संडे, पता ही नहीं कब आता है संडे, पता ही नहीं चलता, संडे सैटरडे लगातार क्लासें, दिन भर क्लासें चलती रहती है। कोई भी बच्चा जीरो लेवल से जो लाखों रुपए नहीं दे सकता वो पढ़ सकता है आराम से फ्री के अंदर, है ना। चलो जी, कंटिन्यूटी का मतलब है सांतत्यता, और सांतत्यता की अगर हम बात करें तो वो होता है रेगुलरिटी। कंटिन्यूटी का मतलब ही कंटिन्यूअस है, और जो भी कर्व, जो कर्व आपके पास कंटिन्यूअस होते हैं, लगातार होते हैं, उसी को अपन क्या बोलते हैं, कंटिन्यूअस बोलते हैं। सीधी सी बात है, नाम के अंदर ही छुपा हुआ है। चलो जैसे मान लो कि कोई कर्व आपके पास ऐसा है, ऐसा कोई कर्व है जो लगातार आपके पास बन रहा है, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर एंड पॉइंट तक जाने पर अगर ग्राफ बीच में से ब्रेक नहीं हो, नो ब्रेकअप, अगर किसी भी ग्राफ का ब्रेकअप नहीं होता है, किसी का ब्रेकअप नहीं होता है, तो उसको क्या बोला जाता है, कंटिन्यूअस बोला जाता है, ठीक है। और ये जो प्रॉपर्टी होती है कर्व की, इसको बोला जाता है कंटिन्यूटी बोला जाता है। इसका मतलब गुरुजी कि जो कर्व कंटिन्यूअस रहेगा, जो लगातार बनेगा, जो बीच में से जिसका ब्रेकअप नहीं होगा, क्या वही कंटिन्यूअस होगा क्या? बिल्कुल एग्जैक्ट बात, यही बात है जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जो जो ग्राफ बीच में से ब्रेक नहीं होते हैं, किसी पॉइंट पर ब्रेक नहीं होता, वो क्या होता है गुरुजी, कंटिन्यूअस। तो मैंने कहा था ग्राफ आपको याद कर लेने चाहिए, कुछ नमूने सिखाता हूँ, कुछ कॉन्सेप्ट आपको बताता हूँ कि कैसे हम गुरुजी कंटिन्यूटी को हम चेक कर पाएंगे, कैसे हम कंटिन्यूटी को चेक करें। बच्चा जैसे मान लो कि आपके पास कोई भी ग्राफ है, है ना, कोई भी ग्राफ आपके पास ऐसा ऐसा है, मान लो कि एक पॉइंट आपको दे रखा है x बराबर a, है ना, x बराबर a, ये लिमिट से लिंक करता हुआ काम है, क्या लिमिट से लिंक करता हुआ काम है। आपको दे रखा है कि ये जो कर्व है y बराबर एफ एक्स, इसकी x बराबर a पर आप कंटिन्यूटी चेक करो, ऐसा क्वेश्चन आया। X बराबर a पर इसकी कंटिन्यूटी चेक करो, निरंतरता चेक करो, सांतत्यता चेक करो, संतत चेक करो। तो आप क्या करोगे गुरुजी कि इस पॉइंट पर तो आपको देखना ही है, इस पॉइंट से h दूरी पर आप आगे जाकर इस ग्राफ की हाइट देखोगे, इस पॉइंट से आप h दूरी पीछे आकर इस ग्राफ की हाइट चेक करोगे। तो ऐसे के लिए हम क्या करेंगे गुरुजी कि अगर इसकी मैं हाइट देखता हूँ तो ये वाला जो पॉइंट है यहाँ से यहाँ पर, वो क्या है, ए कोमा ज़ीरो है। और अगर ये वाली डिस्टेंस अगर h है तो ये वाली डिस्टेंस कितनी हो गई कि गुरुजी a plus H हो गई। ये वाला पॉइंट हो गया आपके पास a plus h comma zero, और ये वाली डिस्टेंस h है, ये a है, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हो गई a minus H. इसका मतलब ये वाला पॉइंट आपके पास a minus h comma zero हो गया। तो बात आपको समझ में आ गई होगी कि आपको तीन पॉइंटों पे चेक करना है। तीन पॉइंटों पे कौन कौन से पे, एक तो इस वाले पॉइंटों पे a पे, और एक a plus H पे, और एक a minus H पे। मैंने अभी अभी तुम्हारे को कहा, क्या कहा मैंने, ये कहा कि जैसे मैंने आपको लिमिट में करवाया था, लिमिट के अंदर करवाया, लिमिट में क्या कहा, किसी को भेज दिया तू जाके देख क्या भाई दीवार टूटी हुई है क्या है, तो वो जब जाएगा तो यार भाई कहा था गुरुजी मेरे को इस पॉइंट के लिए कहा था, है वहाँ देख लिया, यहाँ पर तो गुरुजी दीवार टूटी हुई नहीं है। तो वो जाएगा थोड़ा सा राइट हैंड साइड में देखेगा, थोड़ा सा लेफ्ट हैंड साइड में देखेगा कि कहीं से टूटी हुई नहीं है, तो वो क्या कहेगा कि गुरुजी बिल्कुल रेगुलर है। तो बात इसमें भी ऐसी है, जिस पॉइंट के लिए आपको बोल दिया उससे थोड़ा सा राइट में जाओ, थोड़ा सा लेफ्ट में जाओ और उस पॉइंट पर देख लो। तीनों पॉइंटों पर अगर वैल्यू बराबर आ जाती है उसको बोला जाता है क्या, कंटिन्यूअस बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है, कंटिन्यूअस। तो मैं आपको कहूंगा कि ऐसे के लिए हम तीनों चीज़ें चेक करते हैं। सबसे पहली बात right hand limit, right hand limit, और राइट हैंड लिमिट जो आपके पास होती है limit h tends to zero F of A plus H, जो लिमिट के केस में हम पढ़ चुके हैं, F of A plus H. एक करते हैं हम लेफ्ट हैंड लिमिट, और लेफ्ट हैंड लिमिट जो आपके पास होती है limit h tends to zero f of A minus h, और तीसरी चीज होती है पॉइंट पर वैल्यू, ए पर वैल्यू एफ ऑफ ए। अगर ये तीनों बराबर आ जाते हैं, ये तीनों बराबर आ जाते हैं, तब आपके पास कर्व जो होता है वो कंटिन्यूअस होता है। ठीक है, कर्व कंटिन्यूअस कब होता है? जब ये तीनों वैल्यू बराबर होती है कि गुरुजी right hand limit, left hand limit और पॉइंट पर वैल्यू अगर बराबर हो, ये तीनों चीज़ें जब आपके पास बराबर होती है तो कर्व को क्या माना जाता है? कंटिन्यूअस माना जाता है। क्या माना जाता है? कंटिन्यूअस। गुरुजी इनकी ज़रूरत पड़ेगी क्या? मैं कोशिश तो ये करूंगा कि आपको कुछ भी कैलकुलेट नहीं करने दूं, कोशिश ये करूंगा कि इनमें से कोई भी कैलकुलेट नहीं करने दूंगा आपको, है ना। चलो अब आओ कॉन्सेप्ट पे। ये तो जनरल कॉन्सेप्ट था कि कहाँ पे अपन कंटिन्यूटी को कैसे चेक करते हैं। आर एच एल निकालो, एल एच एल निकालो, पॉइंट पर वैल्यू निकालो, तीनों बराबर। गुरुजी लिमिट में क्या फर्क है? लिमिट भी तो ऐसे ही चेक करते हैं, लिमिट का एग्जिस्टेंस है कि नहीं है। एग्जैक्ट वो ही बात है, सेम एज it is ही है, लेकिन थोड़ा सा फर्क है। जब लिमिट का एग्जिस्टेंस देखते हैं तो केवल इतना ही देखते हैं, केवल ये दो ही चेक करते हैं, R H L, L H L. लेकिन जब कंटिन्यूटी चेक करते हैं तो ये तीसरी चीज और कर लेते हैं, एफ ऑफ ए। आगे बात समझ में? कंटिन्यूटी के अंदर तो हम तीन चीजें कैलकुलेट करते हैं और लिमिट के एग्जिस्टेंस में केवल हम ये दो ही चेक, चेक करते हैं। ठीक है, तो सेम काम तो वो का वही होता है, काम वो का वही होता है। जहां पे लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है ना, लिमिट जहां पे एग्जिस्ट नहीं करती वहां पे कर्व ब्रेक होता है। कर्व कहां ब्रेक होता है? ब्रेकअप वहां पे होता है जहां पे लिमिट एग्जिस्ट नहीं होती। हदें जहां पर पार हो जाती है, हदें जहां पर पार हो जाती है तो वहीं पे निरंतरता टूट जाती है। सुना होगा, है? अगर आपने कहीं पे हद पार कर दी, हद पार कर दी तो गए काम से, कंटिन्यूटी बंद। समझ गए? हाँ। चलो जी, चलो जी आगे चले हैं। अब मैं आपको चेक करना सिखाता हूं। बस इसका एक जनरल सा फंडा यही है जो मैं बार-बार आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आपने लिमिट्स पढ़ा है, सीमा का आकलन अगर आपने किया है, सीमा को अगर पढ़ा है, तो आपको कंटिन्यूटी आसानी से आ जाएगी, है ना। और कंटिन्यूटी होती वही है जहां पे लिमिट का एग्जिस्टेंस होता है, जहां पे लिमिट एग्जिस्ट होती है वहां पे फंक्शन के कंटिन्यूस होने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है। और जहां पे गुरुजी ब्रेकअप ही हो गया, जहां हद ही पार हो गई, जहां ब्रेकअप ही हो गया, तो इसका मतलब कंटिन्यूटी कहाँ रही? वो गुरुजी ब्रेकअप ही हो गया तो हदें पार ही हो गई। जहां पे हदें पार होती है वहां पे कंटिन्यूटी खत्म, लिमिट ही नहीं रही। जब लिमिट ही नहीं रही तो गुरुजी वो तो कंटिन्यूस होगा ही नहीं है, कंटिन्यूस होगा ही नहीं। चलो जी, <laughs> बेटा लिमिट की क्लास देख कर आओ पहले, लिमिट की क्लास देखोगे तब जाके सारी चीज़ें समझ में आएगी। चलो जी, एक छोटे से नमूने पे मैं बात करता हूँ आपके सामने कि एफ एक्स के बराबर गुरुजी लिखा मैंने आपके पास एक्स स्क्वायर। छोटे छोटे नमूनों से बड़ी बड़ी हरकतें हम सीखेंगे, फिर कौन कौन सा हद पार करता है उसको भी अपन उखाड़ फेंकेंगे, है ना। एफ एक्स के बराबर एक्स स्क्वायर, क्या गुरुजी इसमें लिमिट एग्जिस्ट करती है क्या? जहां जहां पे लिमिट से लिंक करता वही है, अगर लिमिट समझ में नहीं आया तो ग्राफ आता होगा, अगर ग्राफ अगर नहीं आता है तो फिर आपको बड़ी बड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। जरा देखो कि गुरुजी एफ एक्स के बराबर, एफ एक्स का मतलब होता है गुरुजी वाई, और वाई के बराबर क्या है एक्स स्क्वायर, और y बराबर एक्स स्क्वायर का मतलब गुरुजी ये एक बनेगा पैराबोला, और वो पैराबोला कौन सी शेप का बनेगा? पैराबोला की शेप ये है कि y अक्ष के साइड खुलेगा। आप इस ग्राफ को एनालिसिस करें कि गुरुजी ग्राफ का स्टार्टिंग पॉइंट तो ये था और ये ग्राफ का एंड पॉइंट था। स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर एंड पॉइंट तक अगर आप चलोगे और अगर पेन को उठाने की कहीं ज़रूरत नहीं पड़ती है, मतलब ब्रेकअप नहीं होता है, नो ब्रेकअप, अगर कहीं पे ब्रेकअप नहीं होता है, कहीं पे अगर ब्रेकअप नहीं होता है तो वो फंक्शन क्या होता है? कंटिन्यूअस होता है। क्या होता है? कंटिन्यूअस होता है। इसका मतलब गुरुजी एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर कंटिन्यूअस है क्या? एग्जैक्टली, बिल्कुल सही समझा आपने कि एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर कंटिन्यूअस है। आगे चलो कि गुरुजी इसके बारे में बता सकते हो क्या, एफ एक्स बराबर मोड एक्स के बारे में? ग्राफ बनाने जाओ, ग्राफ बनाने जाओ, ग्राफ बनाओ, अपने आप पता चल जाएगा। एफ एक्स बराबर आपके पास है मोड एक्स, एफ एक्स बराबर मोड एक्स, तो जिसका जो ग्राफ बनेगा आपके पास वो ग्राफ गुरुजी इस तरीके से बन जाएगा, वी शेप का ग्राफ बनता है, वी शेप का ग्राफ बनता है एफ एक्स बराबर मोड एक्स का। ठीक है, समझते जाओ, चीजें समझ में आती रहेगी। गुरुजी एफ एक्स बराबर मोड एक्स का ग्राफ आपने बनाया, बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन गुरुजी स्टार्टिंग पॉइंट ये है, एंड पॉइंट ये है। स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर पेन को चलाना स्टार्ट किया, ये ग्राफ आया और ऐसा निकल गया। इसका मतलब गुरुजी ग्राफ ब्रेक हो रहा है क्या? ग्राफ ब्रेक नहीं है, यहाँ पे दिख रहा है तीखा कोना है, लेकिन मोड़ पर हमारे को गाड़ी बहुत अच्छे से चलाना आती है गुरुजी, ये तो ब्रेक नहीं होगा, यहाँ पर हम नहीं फिसलेंगे। और यहाँ पे अगर आप नहीं फिसल रहे हो, लगातार चल रहे हो जिंदा, तो इसका मतलब फंक्शन क्या होगा गुरुजी? कंटिन्यूअस होगा। क्या होगा? कंटिन्यूअस होगा। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? कंटिन्यूअस होगा। मोड वाला जो फंक्शन होता है, मोड वाला जो फंक्शन होता है वो हमेशा क्या होता है? कंटिन्यूअस। लाइन लिख लो, एक लाइन लिख लो, मोड वाला जो फंक्शन होता है, मोड वाला फंक्शन, मोड वाला जो फंक्शन होता है वो ऑलवेज क्या होता है? कंटिन्यूअस होता है। अब जैसे गुरुजी एक मोड आ गया तब की बात अलग है, दो मोड आ जाए तो बेटा मैंने बोल दिया आपको कि एफ एक्स के बराबर आपके पास mod x plus mod x minus one, आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे मोड आएंगे, बहुत सारे मोड आएंगे, और जिसने हद पार नहीं करी है, लिमिट का एग्जिस्टेंस अगर है, हद पार अगर नहीं करी है, तो वो बिल्कुल कंटिन्यू चलता रहेगा।
तो गुरुजी mod x plus mod x minus one के अंदर चांस तो बढ़ेंगे आपके पास, दो चांस बनेंगे, एक तो इस पॉइंट पर और एक इस पॉइंट पर, एक तो जीरो पर और एक वन पर, दो चांस तो बढ़ेंगे फिसलने के। लेकिन गुरुजी फिसलेंगे नहीं हम, और नहीं फिसलोगे तो कोई बात नहीं, कंटिन्यूअस। तो आप एक चीज़ को गांठ बांध लो कि अगर आपके पास इस टाइप का कोई फंक्शन आ जाता है, अगर आपके पास इस टाइप का कोई फंक्शन आ गया mod x minus a plus mod x minus b plus minus आपके पास मोड एक्स माइनस सी, तो गांठ बांध लो इस चीज़ को, ऑलवेज कंटिन्यूस होते हैं ये। क्या होते हैं? ऑलवेज कंटिन्यूस होते हैं, ऑलवेज कंटिन्यूस। रीजन क्या है गुरुजी? रीजन इसका ये है कि इनका जो ग्राफ होता है वो कहीं पे भी ब्रेक नहीं होता, इनका ग्राफ कहीं पे भी ब्रेक नहीं होता है, है ना, इनका ग्राफ कहीं पे भी ब्रेक नहीं होता है। ठीक है क्या? चलो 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 चलो, हाँ ग्राफ बनेगा, बस ग्राफ बनाओ, ग्राफ बनाओ और काम आपका हो जाएगा। ठीक है, चलो गुरुजी और कुछ चीजें बताओ। चलो बच्चा आप इसके ऊपर आ जाओ। पॉलिनोमियल फंक्शन ए एक्स की power n plus b x की power n minus one plus c x की पावर एन माइनस टू। गुरुजी ऐसे टाइप के जो फंक्शन है ना, ऐसे टाइप के फंक्शन, इनका जो ग्राफ होता है वो हमेशा कंटिन्यूस होता है। ग्राफ जो होता है इनका वो ऑलवेज क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। इनका ग्राफ कहीं पे भी ब्रेक नहीं होता, कोई भी पॉलिनोमियल फंक्शन का, कोई भी बहुपदीय फलन। जैसे बच्चा मैं एग्जाम्पल लिखता हूं आपके सामने, एग्जाम्पल में लिख रहा हूं, जैसे मैंने लिखा एफ एक्स के बराबर, एफ एक्स के बराबर आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस का वन है। मान लो कि आपने लिखा गुरुजी आपके पास टू एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स प्लस का टू है, कोई सा भी आ जाए आपके पास एफ एक्स के बराबर, जैसे मैंने लिखा आपके पास एक्स क्यूब प्लस का वन लिखा, एफ एक्स के बराबर में लिखूं आपके पास तीन एक्स क्यूब माइनस का दो एक्स प्लस का चार, ऐसा कोई भी आ गया। मतलब एक्स की सिंगल पावर, डबल पावर, तीन पावर जब ऊपर आपके पास आ जाती है, ऐसे फंक्शन को बोला जाता है एल्जेब्रिक फंक्शन या बहुपदीय फलन, है ना, बीजगणित या बहुपदीय फलन। ये जो फंक्शन होते हैं ये ऑलवेज क्या होते हैं, कंटिन्यूस। आंख बंद करके, आंख बंद करके ऐसे जो फंक्शन है उनके लिए आप हाँ कर देना कि गुरुजी इनकी तो हमारे को पता है ये बिल्कुल भी हदें पार नहीं करते हैं, इनकी हद पार नहीं होती है, ये लिमिट से आगे नहीं बढ़ते हैं, और लिमिट से आगे नहीं बढ़ते हैं तो गुरुजी ये कहीं पे नहीं फिसलते हैं और लगातार निकल जाते हैं। बोलो समझ में आया? ठीक है क्या? हाँ सारे कंचुए। एक तो ये मॉडुलस वाला है ना, मॉडुलस वाला फंक्शन है, एक तो है मॉडुलस वाला फंक्शन, चाहे एक मोड आ जाए चाहे दो मोड आए, लेकिन उसके अंदर जो संख्या आती है वो एल्जेब्रिक पार्ट होना चाहिए, वो कंटिन्यूस होगा। एक आपके पास पॉलिनोमियल कुछ भी आ जाए वो ऑलवेज क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। और आ जाओ, एफ एक्स के बराबर अगर मैं लिखता हूं आपके पास साइन एक्स और कॉस एक्स, साइन एक्स लिखा, कॉस एक्स लिखा, इसके ऊपर मैंने मोड लगा दिया मोड साइन एक्स और लगा दिया मैंने मोड कॉस एक्स लगा दिया। ऐसे जो फंक्शन होते हैं, इस टाइप के जो फंक्शन होते हैं वो भी गुरुजी ऑलवेज कंटिन्यूस होते हैं। साइन और cos, mod sine x mod cos x, ये भी क्या होते हैं, always always continuous, always continuous होते हैं, ठीक है, ऑलवेज कंटिन्यूअस, हमेशा संतत होते हैं। क्यों गुरुजी? साइन एक्स का ग्राफ आपको आता होगा। साइन एक्स का जो ग्राफ है गुरुजी वो तो इस तरीके से बनता है, इस तरीके से बनता है, बिल्कुल नागिन के आकार का, है ना, नागिन के आकार का। जीरो, ये है पाई, ये वाला पॉइंट है टू पाई, ये वाला पॉइंट है थ्री पाई, ये वाला पॉइंट है फोर पाई। आप देखो स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर एंड पॉइंट तक ग्राफ लगातार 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 सांप के जैसे घूमता रहेगा, घूमता रहेगा, घूमता रहेगा, कंटिन्यूस होगा, कंटिन्यूस होगा, ठीक है। ये है साइन एक्स का। अगर मैं बनाऊं आपके पास मोड साइन एक्स का, तो गुरुजी मोड साइन एक्स में क्या होता है, मोड साइन एक्स के अंदर नीचे जो ग्राफ होता है वो ऊपर पलट जाता है, नीचे वाला जो ग्राफ होता है वो ऊपर पलट जाता है, किसके केस में, मोड साइन एक्स के। तो ये है गुरुजी आपके पास मोड साइन एक्स का। लेकिन गुरुजी क्या ब्रेकअप थोड़ी होता है इसमें? ब्रेकअप नहीं होता, ये पलट जाता है, पलट जाता है, लेकिन ब्रेकअप नहीं होता, नो ब्रेकअप। और जब तक ब्रेकअप नहीं होता, ब्रेकअप ब्रेकअप कहाँ पे होता है आपको पता है क्या? चौराहे पे है ब्रेकअप। गुरुजी ब्रेकअप कहाँ होता है ये बता दो ना गुरुजी, हमारे को पहले से पता रहे हैं जनरल नॉलेज के लिए। ब्रेकअप कहाँ पे होता है? तो ब्रेकअप वहाँ पे होता है जहाँ पे ये तीखे कोने आते हैं, जहाँ पे भगवान अपनी परीक्षा लेता है। सार पेज आ जाता है, एक तीखा कोना आ जाता है, जिंदगी में एक ऐसा मोड़ आ जाता है, किस्मत खराब होती है। <laughs> लिख लो, लिख लो, नोट्स में लिख लो इसी सारी बातें। गुरुजी ये भी तो हमारी है जनरल लाइफ से जुड़ी हुई बातें हैं। ब्रेकअप कहाँ कहाँ होगा अगर आपने बता दिया तो हम आगे संभल के चलेंगे। तो बेटा ज़िंदगी के अंदर जहाँ पे मोड़ आते हैं, अपनी हदें पार होती है, और हदें पार होती है तो वहाँ पे फिसलने के चांस होते हैं, है ना। और फिसल के जो बच्चा सही खड़ा हो गया तो वो तो सही है, ब्रेकअप नहीं होगा, और जो खड़ा नहीं हुआ गया है। <laughs> हाँ, ग्राफ में सब कुछ पढ़ा दिया, बहुत बढ़िया। जिन बच्चों ने ग्राफ वाला वीडियो देखा है ना तो उनको तो बिल्कुल सही चीज़, सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। अच्छा, मोड कोस एक्स का भी बना दो गुरुजी। मोड कोस एक्स का भी ऐसा का ऐसा ही ग्राफ बनता है। मोड कोस एक्स का जो ग्राफ बनता है वो आपके पास मोड कोस एक्स का ग्राफ ऐसा ऐसा बनता है। ये तो किसका हुआ ग्राफ, कोस एक्स का। आप देख लो स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर एंड पॉइंट तक ग्राफ में से पेन उठाने की जरूरत नहीं है। और गुरुजी मोड कोस एक्स का बनाए तो मोड कोस एक्स का बना लो तो ऐसा बना लो, ये भी हद पार नहीं करता है, ये भी हद पार नहीं करता है, ठीक है। हाँ चलो जी, तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, कंटिन्यूअस। लेकिन गुरुजी कुछ फंक्शन के अंदर हमारे को दिक्कत होती है, वो बताओ नॉट कंटिन्यूअस कौन से होंगे, उनके बारे में हम चर्चा करते हैं, क्योंकि मैंने बहुत सारे फंक्शन बता दिए आपको कि कंटिन्यूअस वाले।
अब आ जाओ नॉट कंटिन्यूस वाले, नॉट कंटिन्यूस वाले, नॉट कंटिन्यूस वाले पे आ जाओ। नॉट कंटिन्यूस कौन से होंगे? बहुत सीधा सा कॉन्सेप्ट है नॉट कंटिन्यूस का। नॉट कंटिन्यूस मतलब जो कंटिन्यूस नहीं होते वो फंक्शन वो होते हैं जिनका ब्रेकअप हो जाता है, है ना, जिनका ब्रेकअप हो जाता है वो क्या होते हैं? नॉट कंटिन्यूस, वो कंटिन्यूस नहीं होते। गुरुजी ब्रेकअप कैसे? कि चलो देखो, अब देखो एक टाइप का फंक्शन, सबसे पहली बात, पहला फंक्शन, पहले टाइप का फंक्शन, अगर मान लो कि किसी फंक्शन के अंदर ऐसा लिखा हुआ है वन अपॉन जी एक्स, जहां पे लिखा हुआ है एफ एक्स के बराबर लिखा हुआ है वन अपॉन जी एक्स, और जहां पे ये नीचे वाली टर्म जीरो होती है, जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो होती है, ये है गुरुजी ब्रेकअप वाले पॉइंट। ये जो कर्व होते हैं ना, वहां पे संभल के नहीं चलते जहां पे इनके नीचे वाली टर्म जीरो होती है। इस वजह से इनका काम आगे नहीं बैठता, हद पार हो जाती है, हद पार हो जाते हैं तो फिसल जाते हैं और उठ के खड़े नहीं हो पाते। इसका मतलब इसको क्या बोला जाता है गुरुजी? Not continuous. कौन से पॉइंट? जहां पे नीचे वाला जो टर्म है वो जीरो के बराबर होता है, नीचे वाला टर्म जब जीरो के बराबर होता है उन पॉइंटों पे ये कंटिन्यूस नहीं रह पाते। गुरुजी एग्जाम्पल से समझा दो। ओहो लो बच्चा, एग्जाम्पल भी देख लो, एग्जाम्पल देख लो। चलो जी, <clears throat> अगर मैंने लिखा एफ एक्स के बराबर वन अपॉन एक्स और आपको ऐसा पूछ लिया पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी बताओ, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी, तो आप क्या कहोगे? पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी, मैंने कहा कि नीचे अगर कोई पार्ट लिखा हुआ है और वो पार्ट जहां पे आपके पास जीरो होता है उसी पॉइंट पर ये तो औकात दिखा देते हैं अपनी, x बराबर आपके पास जीरो, x बराबर जीरो पर इसका ब्रेकअप होगा। ग्राफ भी बना देता हूं, एफ एक्स बराबर वन अपॉन एक्स का जो ग्राफ आपके पास बनेगा वो ग्राफ इस तरीके से, ये ग्राफ इस तरीके से, इस तरीके से ग्राफ बनेगा। ये लो जी, ये ग्राफ बनता है। देख लो जीरो पे, जीरो पे न तो इधर वैल्यू आती है, न इधर आती है, न ऊपर आती है, न नीचे। गया काम से, जीरो पे बिगड़ गया ये तो। आगे बात समझ में, eight x equal to zero, तो ये कहाँ पे कंटिन्यूस होगा? कंटिन्यूस जीरो के अलावा सब पॉइंटों पे होगा, इतना भी ध्यान रख लेना। केवल वो ही पॉइंट डिसकंटिन्यूटी का वो ही पॉइंट होता है जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो होती है और हर जगह कंटिन्यूस होता है। आया कि नहीं आया समझ में? आ गया समझ में? हाँ बिल्कुल बेटा, mod x minus one continuous होगा। मोड वाला कोई फंक्शन हो बस उसमें एल्जेब्रिक पार्ट लिखा हुआ होना चाहिए। Mod x minus one, mod x minus two, mod two x minus three, कुछ भी लिख ले तू मोड के अंदर, लेकिन एल्जेब्रिक पार्ट लिख, इसका मतलब वो कंटिन्यूस। इसके बारे में पता चल गया कहाँ पे हद पार करता है, जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो होती है, और जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो होगी केवल उसी पॉइंट पे डिसकंटिन्यूस होगा। मैं अगर तुम्हारे से ऐसा पूछता, एक सवाल का मुझे जवाब देना, अगर मैं आपसे ऐसा पूछता कि गुरुजी बताओ eight x equal to two, x equal to two पर बताओ eight x equal to two, ये कंटिन्यूस होगा कि डिसकंटिन्यूस होगा बताओ? कंटिन्यूस होगा या नॉट कंटिन्यूस होगा बताओ? कंटिन्यूस और नॉट कंटिन्यूस, बताओ, x बराबर दो पर पूछा है मैंने, x बराबर दो पर कंटिन्यूअस होगा या नॉट कंटिन्यूअस होगा? बताओ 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 फटाफट से, कंटिन्यूअस होगा कि नॉट कंटिन्यूअस होगा? X बराबर दो की बात कर रहा हूं मैं, x बराबर टू पे कंटिन्यूअस और नॉट कंटिन्यूअस बताओ। Continue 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 है कंटिन्यूअस। अच्छा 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 अच्छा, चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया बात है। सारे बच्चों ने कहा कंटिन्यूअस। तो मैंने एक ही चीज़ तो याद करवाई आपको, क्या कि जहां पे नीचे वाला पार्ट जीरो होता है केवल वहीं पे डिसकंटिन्यूअस होता है और हर जगह कंटिन्यूअस होता है। ठीक है, ये कर्व x बराबर जीरो पे डिसकंटिन्यूअस है और कोई सा भी पॉइंट पूछ ले वहां पे क्या है, कंटिन्यूअस है। ठीक है, कंटिन्यूअस है। और आ जाओ, चलो और चलते हैं। जैसे मान लो कि एक और एग्जांपल देता हूं आपके पास, ऐसा लिखा हुआ है आपके पास x square x square minus का छः एक्स प्लस आठ, ये कोई फंक्शन लिखा हुआ है। बताओ पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी पूछा आपको कि बताओ point of discontinuity, same limit वाला कॉन्सेप्ट, लिमिट में भी ऐसा ही पढ़ते थे अपन। One upon x square minus का छः एक्स प्लस आठ, आपको ऐसा पूछ लिया पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यू बताओ, इसका ब्रेकअप कहाँ कहाँ पे होगा, जहां जहां पे ब्रेकअप वहां वहां पे नॉट कंटिन्यूअस. कि गुरुजी जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो हो जाए, जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो हो जाए, ऐसा अगर लिख दिया मैंने बराबर जीरो, तो इसका मतलब गुरुजी ये आएगा एक्स स्क्वायर माइनस का चार एक्स माइनस का दो एक्स प्लस का आठ बराबर आपका जीरो। इसका मतलब गुरुजी एक्स बराबर तो आएगा चार और एक्स बराबर दो। क्या मैंने सही लिखा? एक्स बराबर चार और एक्स बराबर दो, समझ में आया कि नहीं आया? x बराबर चार और x बराबर दो कि गुरुजी ये दो पॉइंट ऐसे हैं जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो होगी, नीचे वाली टर्म जीरो होगी, पूरा इनफाइनाइट या माइनस इनफाइनाइट बनेगा, ये काम बिगाड़ देंगे। तो point of discontinuity, point of discontinuity जहां पे आपके पास ये वाला जो फंक्शन होता है कंटिन्यूअस नहीं होता, वो कौन सा है? चार है और दो है। ये है जो जालिम है <laughs> चार और दो, ये है पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी के इस टाइप के कर्व के अंदर, है ना। चलो जी और, और आपको मेंशन करवाते हैं बच्चा, ऐसा आपके पास लिखा हुआ है एफ एक्स के बराबर, एफ एक्स के बराबर, चलो जी टेन एक्स के अंदर बात करते हैं, या तो टेन एक्स आपके पास लिखा हुआ है एफ एक्स के बराबर टेन एक्स, और एक दूसरा लिखा हुआ है आपके पास एफ एक्स के बराबर आपके पास लिखा हुआ है, अ, सेक एक्स, ठीक है। और इधर मैं लिख देता हूं एफ एक्स के बराबर एक तो लिख देता हूं कोट एक्स, एफ एक्स के बराबर कोट एक्स, और एक लिख दिया मैंने एफ एक्स के बराबर आपके पास कोसेक एक्स। लो जी आ जाओ, हाँ बताओ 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 फटाफट से, कहाँ पे कंटिन्यूस नहीं होगा?
समझो बेटा बात को कि गुरुजी टेन एक्स को आप क्या बोलते हो कि टेन एक्स को हम लिखते हैं साइन एक्स बटे कोस एक्स लिखते हैं, साइन एक्स बटे कोस एक्स। सेक एक्स को क्या लिखा जाता है, वन अपॉन कोस एक्स लिखा जाता है। मैंने कहा कि जहां पे नीचे वाली टर्म, जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो होती है, जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो होती है वहां पे फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं होगा। कि गुरुजी यहाँ पे दोनों के अंदर कोस ही नीचे है, इसका मतलब गुरुजी जहाँ पे कोस आपके पास जीरो हुआ, कोस एक्स अगर आपके पास जीरो हुआ तो गुरुजी कोस एक्स जीरो कहाँ पे होता है कि एक्स बराबर होता है आपके पास two n plus one pi by two पे होता है, two n plus one pi by two पे। और ये सारे पॉइंट मतलब ऐसे एक्स बराबर जैसे पाई बाई टू आ गया, जैसे थ्री पाई बाई टू आ गया, या आपके पास फाइव पाई बाई टू आ गया, माइनस पाई बाई टू आ गया, इन पर बिगड़ जाते हैं, ये इन पर बिगड़ जाते हैं, इन पर बिगड़ जाते हैं। तो गुरुजी ये जो सारे हैं ना, ये जो लिखे हुए हैं, ये है आपके पास पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी। क्या है? Point of discontinuity, point of discontinuity. समझ में आई क्या बात? जहां पे नीचे वाली टर्म जीरो होती है वो होते हैं पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी। कितने के चाहे जितने बना लो, इसमें एन की वैल्यू रखे जाओ, खूब सारे आ जाएंगे। ठीक है क्या? हाँ बता रखा है पहले। चलो जी, बात यह है कि एफ एक्स बराबर कोट एक्स के गुरुजी कोट एक्स को क्या लिखेंगे हम, इसको लिखा जाएगा cos x upon sine x, cos x upon sine x. और कोसेक एक्स को कि गुरुजी कोसेक एक्स को लिखेंगे वन अपॉन साइन एक्स। इसका मतलब गुरुजी जहां पे साइन एक्स जीरो है, साइन एक्स बराबर जीरो, इसका मतलब क्या कि गुरुजी इसका मतलब आपके पास एक्स के बराबर होगा एन पाई। एन पाई का मतलब, एन पाई का मतलब जीरो पे, पाई पे, टू पाई पे, थ्री पाई पे, ऐसे ऐसे जो टर्म्स आते हैं ना, वहाँ पे आपके पास कर्व कंटिन्यूस नहीं हो पाता। और ये जो पॉइंट है ये इनको क्या कहेंगे, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी कहेंगे, है ना, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी। बात एक सी है, ठीक है क्या, समझ में आ गया? एन पाई है ना, साइन जीरो कहाँ पे होता है, एन पाई पे होता है। चलो जी बहुत बढ़िया है, है ना, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना, एन पाई पे डिसकंटिन्यूअस। और बताओ गुरुजी कौन कौन से फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होते हैं। चलो मैं बात करता हूं, आपके पास एफ एक्स के बराबर तीन मोस्ट वांटेड फंक्शन है। एक तो ये वाला एफ एक्स के बराबर G I F of X, एक आपके पास x minus G I F of X, ये दूसरा वाला, और तीसरा आपके पास एक होता है जिसको बोला जाता है सिग्नम फंक्शन, सिग्नम फंक्शन बोला जाता है, सिग्नम फंक्शन, ठीक है। इसकी डेफिनेशन बता देता हूँ। इसकी डेफिनेशन होती है minus one zero one, x की वैल्यू जब जीरो से कम होती है, एक्स की वैल्यू जब जीरो के बराबर होती है, ये आपके पास तीन फंक्शन है, ऐसा आपके पास तीन फंक्शन है, ठीक है। ये तीन फंक्शन, ये फंक्शन की डेफिनेशन है, इस फंक्शन की डेफिनेशन ये है।
ठीक है, चलो जी इन तीनों के बारे में जरा जांच करिए। मैं ग्राफ बना देता हूं, आसानी से पहचान जाओगे। एफ एक्स बराबर mod x, sorry G I F of x. Guruji G I F of x का जो ग्राफ बनता है ना वो इस तरीके से बनता है, इस तरीके से बनता है। जी I F of x का जो ग्राफ बनता है वो इस तरीके से बनता है। आप मुझे बताओ कि ग्राफ का ब्रेकअप कहाँ कहाँ पे हो रहा है कि गुरुजी ब्रेकअप हुआ जीरो, उसके बाद में एक पर, क्योंकि एक से इधर यहाँ पे है, एक से ऊपर यहाँ पे है, तो गुरुजी दो पे, गुरुजी तीन पे, गुरुजी चार पे। इसका मतलब एवरी इंटीजर जहां पे पूर्णांक संख्या आती है, एवरी इंटीजर पे इसका ब्रेकअप होता है। जहां जहां पे ग्राफ ब्रेक हुआ है वो पॉइंट क्या है, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी। तो यहां पर आपके पास point of discontinuity, point of discontinuity गुरुजी वो क्या है, एवरी इंटीजर, एवरी इंटीजर हर पॉइंट पर मैंने कहा था ये कौन सा फंक्शन है, जी I F girlfriend वाला फंक्शन है। याद करता ना, इसी इस तरीके से याद कर, जी I F को गर्लफ्रेंड के नाम से याद करते हैं। और वो गर्लफ्रेंड हर चौराहे पे बेवफा, और चौराहा कौन सा, इंटीजर, इंटीजर वैल्यू जेड या आई, हाँ ओनली इंटीजर वैल्यू पे। अच्छा बच्चा, अगर मैं आपसे एक सवाल ऐसा कर लूं, ऐसा सवाल कर लूं, आप मुझे जवाब देना, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन बना हुआ है, है ना, बहुत अच्छा क्वेश्चन बना हुआ है। गुरुजी मैंने लिखा एफ एक्स बराबर जी I F of x ऐसा लिखा हुआ है, है ना, और अगर ऐसा लिखा हुआ है एक्स बिलोंग्स जीरो से लेकर वन, जीरो से लेकर वन ऐसा लिखा हुआ है, तो आप मुझे बताओ, पहला तो लिखा हुआ है जीरो से वन, दूसरा लिखा हुआ है आपके पास थ्री से लेकर फोर लिखा हुआ है, और तीसरा आपके पास लिखा हुआ है एक्स बिलोंग्स आपके पास एक से लेकर तीन। अब मुझे बताओ कि कौन कौन सी कंडीशन के अंदर तो फंक्शन कंटिन्यूअस है, कौन कौन सी कंडीशन में तो फंक्शन कंटिन्यूअस है, कौन सी में नहीं है। मैंने कहा बेटा दो लगातार इंटीजर के बीच में ओनली इंटीजर वैल्यू पे ब्रेकअप होता है, लेकिन गुरुजी दो कंटिन्यूअस इंटीजर के बीच में नहीं, कभी नहीं, दो कंटिन्यूअस इंटीजर के बीच में ब्रेकअप नहीं होता है। कैसे कि गुरुजी मैंने जो ग्राफ आपके सामने बनाया वो ऐसा बनाया, जीरो से लेकर वन तक ऐसा ऐसा, फिर मैंने बनाया ऐसा। तो जरा आप देखो कि ये वन था ये टू था, आप जरा यहाँ पे नजर डालो, वन से लेकर टू के बीच में कहीं ग्राफ का ब्रेकअप है क्या? नहीं है। वन से टू के बीच में नहीं है, और गुरुजी टू से लेकर तीन के बीच में नहीं है। इसका मतलब दो लगातार इंटीजर के वैल्यू के बीच में तो नहीं होगा, है ना, इंटीजर के बीच में नहीं होगा। तो गुरुजी जीरो से लेकर एक था, जीरो से लेकर एक के बीच में कंटिन्यूअस, ये ग्राफ ब्रेक नहीं होगा। ग्राफ ब्रेक नहीं होता है तो इसका मतलब कंटिन्यूअस होगा। ये वाला फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। अगर इंटरवल ये दे रखा है गुरुजी तीन से चार के बीच में दो कंटिन्यूअस इंटीजर के बीच में तो कंटिन्यूअस होता है, एक से तीन के बीच में कंटिन्यूअस थोड़ी है, इसका मतलब आपके पास कंटिन्यूअस नहीं होगा, जिसको हम क्या कहेंगे, डिसकंटिन्यूअस।
बोलो समझ में आई क्या कहानी, समझ में आई कि नहीं आई? ए और B continuous and C is not. हाँ बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। ये है कहानी, ये है कहानी जो हमने तैयार कर दी है कि लगातार इंटीजर के बीच में तो कंटिन्यूस होता है, अदरवाइज कंटिन्यूस नहीं होता। तो ध्यान रखना, कई बार पूछ लिया जाता है ऐसा। चलो गुरुजी आगे वाले पे चलते हैं। आगे वाला ये है आपके पास, इसका भी ग्राफ बना देते हैं। इसका ग्राफ, इसका ग्राफ जो बनता है बेटा, इसका ग्राफ इस तरीके से बनेगा, इस तरीके से इसका ग्राफ बनता है। आप बताओ कहाँ कहाँ पे इसका ब्रेकअप हुआ। ये जीरो है, एक है, ये वाला पॉइंट एक है, ये वाला पॉइंट दो है। बताओ फटाफट से बताओ, बताओ। एफ एक्स बराबर x minus g I f of x, इसको बोलते हैं फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन। क्या? Fractional part function, fractional part function बोला जाता है इसको, भिन्नात्मक मान फलन बोला जाता है। और ये भिन्नात्मक मान फलन आपके पास ऐसा है। कहाँ कहाँ पे ब्रेकअप हुआ? गुरुजी एक पे, गुरुजी दो पे, गुरुजी तीन पे। इसका मतलब every integer, every integer, every integer पे इसका ब्रेकअप होगा। तो पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी क्या होगा? जेड होगा। पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी क्या होगा? जेड होगा। अगर बेटा मैं कहूं कि बताओ जीरो से लेकर एक के बीच में, तब क्या बताओगे आप? जीरो से एक के बीच में, जीरो से एक के बीच में क्या हाल है गुरुजी इसका? जीरो से लेकर एक के बीच में जाओगे तो गुरुजी बिल्कुल लगातार है। एक से दो के बीच में गुरुजी लगातार है। दो से लेकर तीन तक जाओगे गुरुजी लगातार है। इसका मतलब कंटिन्यूस, लगातार इंटीजर के बीच में कंटिन्यूस, और अगर अलग इंटीजर आ जाता है तब डिसकंटिन्यूस। ठीक है, अब चलते हैं इसके ग्राफ के ऊपर। इसका ग्राफ जो बनता है वो ये बनता है गुरुजी, जीरो पे तो जीरो आएगा, इसके इधर वन आएगा, इसके इधर ये वाला पॉइंट वन जीरो। हाँ जी बताओ कहाँ कहाँ पे इसके परखच्चे उड़ते हैं, हैं कहाँ कहाँ पे ब्रेकअप होता है, जरा देख लो गुरुजी। इधर, इधर तो क्या है, कंटिन्यूअस है, लगातार लाइन बन रही है, कंटिन्यूअस है। गुरुजी इधर भी लगातार लाइन बन रही है, लेकिन जीरो पे तो वैल्यू जीरो आ रही है, और जीरो से कम करते हैं तो माइनस एक, जीरो से ज़्यादा करते हैं तो एक, इसका मतलब जीरो पे, इसका मतलब ओनली, ओनली कहाँ पे, जीरो पर, only at zero, only at x equal to zero पे डिसकंटिन्यूअस होगा ये, और हर जगह कंटिन्यूअस होता है। ओनली बेटा वन जीरो माइनस वन नहीं, एक ही पॉइंट जीरो, ओनली जीरो के ऊपर ही डिसकंटिन्यूअस होगा और हर जगह कंटिन्यूअस होगा ये। हम्म, आया समझ में? माइनस वन जीरो वन नहीं बेटा, तीन पॉइंट नहीं, एक ही पॉइंट है जीरो, वैल्यू आती है माइनस वन जीरो वन तो only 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 one, only sorry zero पे।
हिंदी में बोल दो गुरुजी थोड़ा। डिसकंटिन्यूटी को बोलते हैं क्या? असांतत्यता, टिपिकल वर्ड है। X बराबर जीरो पे कंटिन्यूअस नहीं है। आहा, क्या बात है। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा अभी बताते हैं बेटा, क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा। चलो कुछ ग्राफ के ऊपर आते हैं, उसके बाद मैं बताता हूं कि कंटिन्यूअस होगा कि नहीं होगा। चलो एफ एक्स के बराबर ई की पावर एक्स है, एफ एक्स के बराबर ई की पावर एक्स। आप मुझे बताना ये कंटिन्यूअस होगा कि नहीं होगा। एफ एक्स बराबर ई की पावर एक्स का जो ग्राफ होता है वो कैसा बनता है, ग्राफ बना देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। बताओ कंटिन्यूअस है कि नहीं है। पहला ये है कंटिन्यूअस होगा कि नहीं होगा। अगर मैंने बनाया एफ एक्स बराबर ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनाया, ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनता है ऐसा, बताओ कंटिन्यूअस होगा कि नहीं होगा। तीसरी बात अगर मैं लिखूं एफ एक्स के बराबर आपके सामने लिखता हूं लॉग एक्स, और गुरुजी लॉग एक्स का जो ग्राफ बनता है वो ग्राफ बनता है ऐसा। और मैं लिखता हूं आपके पास एफ एक्स के बराबर ए की पावर एक्स, बताओ मुझे कंटिन्यूस होंगे कि नहीं होंगे, कंटिन्यूस होगा कि नहीं होगा, कंटिन्यूस होंगे कि नहीं होंगे। एफ एक्स ई की पावर एक्स ई की power minus x log x a की पावर एक्स, बताओ कंटिन्यूस है कि नहीं है। स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर एंड पॉइंट तक चलने में अगर पेन को उठाने की जरूरत नहीं पड़े वो फंक्शन होते हैं कंटिन्यूअस। आप जरा देख लो, गुरुजी कंटिन्यूअस, गुरुजी कंटिन्यूअस, गुरुजी कंटिन्यूअस, गुरुजी कंटिन्यूअस, इसका मतलब all are continuous, all are continuous. दो तीन चीजें ही खराब करती है इन फंक्शन को, है ना। जैसे इंसान की बॉडी को दारू बीड़ी सिगरेट ये खराब करती है ना, वैसे कुछ चीजें हैं जो लक्ष्य से भटकाती है। कौन को? ग्राफ को। कौन कौन से? एक तो गुरुजी सबसे बड़ी बात तो ये है, ये कौन सी जीएफ वाली सबसे बड़ी बात जो लक्ष्य से भटकाती है, वरना गुरुजी कंटिन्यूटी होती हमारे अंदर, और वो कौन सी है? ये जीएफ, जीआईएफ को प्यार से जीएफ बोलते हैं, है ना। एक तो गुरुजी ये जीएफ वाला फंक्शन जहां पे भी साथ में आ गया ना, तो उसको मतलब कंटिन्यूटी गई, कंटिन्यूटी गई, कंटिन्यूस नहीं हो सकता वो फंक्शन। समझ गए बेटा बात को? अब गुरुजी जैसे मान लो कि ये छेड़खानी कर देता है कई बार इसके साथ में, गुरुजी आ जाता है साइन एक्स के साथ में आ जाता है, साइन एक्स के ऊपर ऐसा लगा दिया और आपको ऐसा बोल दिया कि ये जो फंक्शन है ना, ऐसा ऐसा जो साइन है वो जी I F का साइन है, ये बर्बाद कर देगा बेटा इसको। जी I F जहां पे भी आ गया, जी I F जहां पे भी आ गया, आंख बंद करके उसको क्या बोल दो कि गुरुजी वो तो डिसकंटिन्यूअस होगा, वो तो क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। <laughs> हम्म, ठीक है, क्लियर है? अरे क्लियर है कि नहीं हुआ बताओ। आ यहां तक की चीज समझ में आई कि नहीं आई? अगर ये वाला फंक्शन बहुत बहुत गंदी चीज है बेटा, ये बहुत गंदी चीज है, ये कंटिन्यूटी होने ही नहीं देती, कंटिन्यूटी को बर्बाद कर देती है रियल लाइफ में भी और इधर फंक्शन के अंदर भी, जिंदगी बर्बाद गया। <laughs> कंटिन्यूटी।
<laughs> किसी को बताना मत। <laughs> चलो जी, बहुत बढ़िया है। चलो जी, तो यहाँ पर हमने बात करी है, कुछ टाइप के फंक्शन और लिखता हूँ जिनके अंदर हम शॉर्ट ट्रिक्स अप्लाई करते हैं, वो देखो। जैसे बच्चा आपके पास लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस का तीन x, x is less than one लिखा हुआ है, x is greater than equal to one, और यहाँ पे लिखा हुआ है टू एक्स प्लस का थ्री। ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके पास और पूछा जाता है कि बताओ ये फंक्शन कंटिन्यूस होगा कि नहीं होगा, बताओ ये फंक्शन कंटिन्यूस होगा या नहीं होगा। तो ऐसे क्वेश्चन की खास बात यह है, और अधिकतर बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं, एफ एक्स बराबर ये लिखा हुआ है, आपको पूछेगा फंक्शन कंटिन्यूस है कि नहीं है, आप क्या बताओगे? आप गुरुजी इसमें तो आर एच एल निकाले हैं, आर एच एल निकालो गुरुजी, एल एच एल निकालो, पॉइंट पर निकालो। बेटा वो बातें थी कौन सी, एक साल पहले की, दो सालों पहले की, वो बोर्ड स्टेट बोर्ड में आते थे तो करते थे अपन, अब नहीं करेंगे गुरुजी। वो क्या तरीका, आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है वन, तो गुरुजी यहाँ पर वन पे इस फंक्शन को डिफाइन किया, इसको क्या बोलते हैं कि वन पर फंक्शन को डिफाइन किया गया है। मतलब क्या होता है कि कई बार जो जुल्म होते हैं ना अपने साथ में, है ना, तो सबसे पहले उसी को पकड़ते हैं जिसपे सस्पेंस होता है, है ना, ये सस्पेंस वाले को पकड़ते हैं। हाँ भाई, तो आपका कोई दोस्त अगर कोई गलत काम कर जाए, हैं, तो सबसे पहले उनके जो घर वाले हैं वो आपको ही आके पूछेंगे, बता भाई क्या किया था उसने, हैं। वही बात है कि गुरुजी यहाँ पे वन लिखने का मतलब क्या है बेटा, वन पे सस्पेंस था, वन पे सस्पेंस था कि ये बिगड़ जाएगी, और बिगड़ जाएगी तो वन पे चेक करेंगे इसको, समझ गए बात को। वन पे डिफाइन किया हुआ है इस फंक्शन को, वन पे चेक कैसे करोगे कि गुरुजी वन को एक बार इसमें टिकाओ, वन को एक बार इसमें टिकाओ, सबूत इकट्ठे करो, गवाह इकट्ठे करो, बराबर आ जाए, सब अगर सही बोल दें, सब अगर सही बोल दें तब तो गुरुजी बिल्कुल सही है आदमी। और अगर कोई एक भी पलट गया पुलिस के सामने, अलग-अलग गवाहों को अलग-अलग कमरे के अंदर पूछते हैं एक ही बातें, जब वो बिखर जाता है, जो टूट जाता है, वो गया काम से। गुरुजी एक को इसमें रखा आपने, एक को अगर आपने इसमें रखा, एक को इसमें रखा, तो एक माइनस तीन, गुरुजी ये तो आएगा माइनस का दो। एक को अगर आपने इसमें रखा तो दो प्लस तीन कितना आया गुरुजी, पाँच। गुरुजी इस कमरे वाला तो अलग ज्ञान दे रहा है, इस कमरे वाला अलग ज्ञान दे रहा है। माइनस का दो और पाँच बराबर है क्या, कि गुरुजी सरासर बराबर नहीं है, ये तो बराबर नहीं है। इसका मतलब गुरुजी नॉट कंटिन्यूअस, इसका मतलब not continuous, not continuous at x equal to one, x बराबर वन पे ये फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं है, x बराबर वन पे ये फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं है। तो ऐसे फंक्शन में इस तरीके से बताते हैं। और आ जाओ, कई बार ऐसे फंक्शन को बड़ा लिख दिया जाता है, ऐसे फंक्शन को बड़ा लिख दिया जाता है। जैसे मैं बात करूं आपके पास x की वैल्यू वन से तो ज़्यादा दो से कम, x की वैल्यू दो या दो से ज़्यादा तीन से कम, x की वैल्यू तीन या तीन से ज़्यादा चार से कम, x की वैल्यू चार या चार से ज़्यादा पाँच से कम। इसके अंदर लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स, यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस का वन लिखा हुआ है, यहाँ पे टू एक्स माइनस का थ्री लिखा हुआ है, यहाँ पे तीन एक्स प्लस पाँच लिखा हुआ है, ऐसा लिखा हुआ है।
और आपको ऐसा दे दिया कि पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी चेक करो, है ना, कि कौन कौन से पॉइंटों पे आप चेक करोगे, कौन कौन से पॉइंटों पे आप चेक करोगे, कौन कौन से पॉइंटों पे आप चेक करोगे, है ना। तो ऐसे क्वेश्चन के अंदर, है ना, तो ऐसे क्वेश्चन के अंदर गुरुजी सस्पेंस कौन से पॉइंटों पर होगा आपको कि गुरुजी सस्पेंस है जो रिपीट होते हैं, ये रहा दो यहाँ पे, दो यहाँ पे, एक तो दो पे चेक करो, एक गुरुजी तीन यहाँ पे, तीन यहाँ पे, अलग अलग कमरों के अंदर बुलाया गुरुजी, एक ये रहा, एक ये रहा। इसका मतलब कौन कौन से पॉइंट पे, दो पे, तीन पे, चार पे, ये तीन पॉइंट ऐसे हैं जिन पे सस्पेंस पैदा हो रहा है। तो दो को दो बार लिखा हुआ है ऊपर और नीचे, एक बार दो को इसमें रखो, दो को जब आप इसमें रखोगे तो कितना आएगा, चार माइनस का चार, इसका मतलब गुरुजी ये तो जीरो, और दो को जब आप इसमें रखोगे तो चार प्लस का एक कितना आया, पांच। क्या जीरो और पांच बराबर है क्या मेरे भाइयों, बताओ कि गुरुजी बराबर नहीं है, और बराबर नहीं है तो गुरुजी दो तो गया काम से। X बराबर दो पर, x बराबर दो पर नॉट कंटिन्यूअस, x बराबर दो पर नॉट कंटिन्यूअस. बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे बिल्कुल सीधा देसी जुगाड़ बाबा रामदेव का अजीब नुस्खा बता रहा हूं बेटा आपको, आप कोई कैलकुलेशन के चक्कर में मत पड़ो, जैसा बता रहा हूं वैसा कर लो। गुरुजी बात रही तीन की, तो भाई तीन को रखो इसके अंदर और तीन को रखो इसके अंदर, क्या बराबर आ रहा है क्या? गुरुजी तीन यहाँ पे रखा तो नौ प्लस एक कितना आया, एक तो आया दस। तीन यहाँ पे दिख रहा है, तीन को इसमें रखो, छह माइनस तीन कितना हुआ, छह माइनस तीन हुआ तीन। गुरुजी बराबर नहीं है, इसका मतलब x बराबर तीन पर भी कंटिन्यूअस नहीं है। रही बात किसकी, चार की। बिना पेन टिकाए आंसर कर लोगे बेटा, है ना, बिना पेन टिकाए आंसर। गुरुजी चार ये रहा, चार यहाँ पे लिखो तो आठ माइनस तीन कितना हुआ, पांच। चार को जब आप यहाँ पे रखोगे बारह और पांच सत्रह बराबर नहीं है। बिना पेन टिकाए आंसर आ जाएगा, ये मेरा वादा है आपसे, बिना पेन टिकाए। लूसेंट आर एस अग्रवाल में जितने क्वेश्चन मिले ना आपके, और उनमें टिका देना बेटा। सुपर कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, सुपर कॉन्सेप्ट। हाँ, सारे पॉइंटों पर डिसकंटिन्यूअस है, सारे पॉइंटों पर डिसकंटिन्यूअस है। हाँ जी, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ चलो जी, अब मैं करवाता हूँ आपसे, प्रैक्टिस करवाता हूँ क्वेश्चंस की। पहला सवाल, पहला सवाल मेरा पहला सवाल, पहली बात तो यह है कि बच्चों को यह पता चलना चाहिए कि देखेंगे कौन से पॉइंट पर, गुरुजी देखेंगे कौन से पॉइंट पर वो बताओ ना पहले तो। तो मैंने कहा आपको कि जो पॉइंट यहाँ पे रिपीट होते हैं, जैसे माइनस वन यहाँ पे है और माइनस वन यहाँ पे है, एक तो माइनस वन पे, एक वन पे, दो पॉइंट है माइनस वन और एक वन, तो जो दो बार प्रकट हो रहे हैं ना उनको डायरेक्ट टपका दो आप तो, कि गुरुजी माइनस वन अगर इसमें रखेंगे तो इसमें तो सामान ही नहीं है ऐसा, इसका मतलब गुरुजी ये आएगा माइनस वन। गुरुजी माइनस वन को अगर इसमें रखोगे तो माइनस माइनस तो कितना आएगा, प्लस का वन। गुरुजी बराबर है क्या, बराबर नहीं है, तो इसका मतलब नॉट कंटिन्यूअस एट एक्स बराबर माइनस वन, एक्स बराबर माइनस वन पे कंटिन्यूअस नहीं है।
समझ गए बेटा? X बराबर माइनस वन पे कंटिन्यू। दूसरी बात किसकी? एक की। एक, एक तो यहाँ पे लिखा हुआ है, एक यहाँ पे। इसमें लिखोगे तो यहाँ पे x है ही रखने के लिए, और वन को अगर आप यहाँ पे टिकाओगे तो गुरुजी माइनस वन बराबर नहीं है, इसका मतलब दोनों पे ही कंटिन्यूअस नहीं है। और आंसर कौन सा आ जाएगा? D option. उम्मीद है समझ में आया होगा, और कोशिश वही होनी चाहिए कि बिना पेन टिकाए क्वेश्चन हो जाएगा, बिना पेन टिकाए क्वेश्चन ये हो जाएगा, आराम से ऐसे क्वेश्चन उखाड़ फेंकोगे। लिमिट में भी ऐसा ही काम करते हैं, कंटिन्यूटी में भी ऐसा ही काम करते हैं। पहला सवाल हो गया। चलो जी दूसरा सवाल, दूसरा सवाल, दूसरा सवाल, दूसरा सवाल, फटाफट से आ जाओ। दूसरा सवाल फटाफट से। अच्छा ये क्वेश्चन हालांकि हाँ करो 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 फटाफट से, बोलो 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 फटाफट से। कोई वो जो लिखा हुआ है ना, जिन पे नहीं हुआ, जिन पे सस्पेंस था, उन्हीं से पूछताछ कर ली, और अगर उन्होंने कहा कि यार ये आदमी सही है तो चलो ठीक है बरी कर दो उसको, समझे। और अगर दो से पूछताछ हुई और उन्होंने कहा नहीं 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 ये तो आदमी बिल्कुल बेकार आदमी है, हैं धड़ा ढीठ आदमी है, तो जेल में डाल दो उसको, समझ रहे हो बात। तो उन्हीं पॉइंट वही बेकार है, बाकी समाज के सारे इंसान सही है। इसका मतलब डिसकंटिन्यूटी के पॉइंट अगर आप निकालोगे तो ये आएगा आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स बराबर जीरो, इसका मतलब एक्स बराबर एक और दो, एक्स बराबर एक और दो, इसका मतलब सी ऑप्शन आ गया है, सी ऑप्शन आ गया। बच्चा ऐसे क्वेश्चन के अंदर मैं बात अगर एडवांस लेवल की करूं, हालांकि मुझे करनी नहीं चाहिए एडवांस लेवल की बात, उसमें होता है एक रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी आता है, है ना, जो ज-, हम जेई के अंदर पढ़ाते हैं रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी, जिससे कुछ डिसकंटिन्यूटी हट जाती है। केस चलता है ना कई बार, है <laughs> वही सेम सेम हालत है कि गुरुजी इसने कोई कांड कर दिया है ना, उसके बारे में क्या है कि पूछताछ होती है, फिर सालों तक केस चलता रहता है, कैदी मर जाता है, उसके बाद में रिजल्ट आता है नहीं भाई साहब वो तो क्या था <laughs> ऐसे ऐसे कोर्ट में केस चलता रहता है। तो एक टाइप की कंटिन्यूटी होती है डिस रिमूवेबल, वो हट जाती है, डिसकंटिन्यूटी हट जाती है। दफा 302 के तहत फांसी की सजा, ऐसे कुछ सजाएं होती है वो पहले ही हट जाती है गवाहों से, वो भी इसके अंदर लागू होती है। लेकिन मैं इतना ही बताऊंगा आपको, आपके लेवल तक इतना ही समझना है। तीसरा बताओ, in the following continuous function कौन सा होगा? फटाफट से बताओ, साइन के अंदर कौन सा, कौन सा फंक्शन बेटा, यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप क्या लिखते हो, यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे आप एक्स लिखो चाहे वन अपॉन एक्स लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ जी बताओ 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 फटाफट से। <laughs> हाँ बोलो बोलो बोलो। गुरुजी टेन एक्स क्या है कि गुरुजी टेन एक्स तो बिखर जाता है, कहाँ पे टेन एक्स तो बिखरता है, ये तो कंटिन्यूस है ही नहीं। टेन एक्स का ग्राफ बना के बता दूं एक बार आपको, टेन एक्स का ग्राफ बनता है ऐसा ऐसा, ये तो गुरुजी माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू में बनता है ऐसा, एक गुरुजी ऐसा भी बनता है ऐसा, तो इसका मतलब टूटता कहाँ कहाँ पे है, पाई बाई टू पे, थ्री पाई बाई टू पे, इन पॉइंटों पे ग्राफ ब्रेक होता है। सेक एक्स की भी ये हालत है, साइन सही है अपने तो, साइन सही है, sine one upon x, sine हमेशा कंटिन्यूस होता है, इसमें एक्स वन अपॉन एक्स लिखने का फर्क नहीं पड़ता।
अगला सवाल, डिसकंटिन्यूटी ऑफ कोसेक एक्स, बोलो मेरी जान फटाफट से बता दे आंसर क्या होगा, कोसेक एक्स क्या होगा, फटाफट से। कोसेक एक्स क्या होगा, कोसेक एक्स क्या होगा, कोसेक एक्स फटाफट से बताओ, टाइम होने जा रहा है, हैं? घड़ी की सुइयों से इशारा मिल रहा है। <laughs> हाँ बिल्कुल शानदार बेटा। कंटिन्यूटी, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी गुरुजी कोसेक एक्स है, और कोसेक एक्स को क्या लिखोगे आप, वन अपॉन साइन एक्स लिखोगे। जहां पे साइन एक्स जीरो होता है, कहां कहां जीरो होता है, पाई पे होता है, बिल्कुल। आ गया क्या समझ में? हम्म, आगे बढ़िए फिर। हाँ जी, आपको बताना है which one of the following function is क्या discontinuous function at any point. कौन सा फलन ऐसा है इसमें से जो आपके पास कोई एक पॉइंट पर डिसकंटिन्यूअस होगा, है ना? कौन सा पॉइंट ऐसा होगा जहां पर डिसकंटिन्यूअस? गुरुजी साइन तो ये तो कंटिन्यूअस होता है, गुरुजी एक्स स्क्वायर कंटिन्यूअस होता है, पॉलिनोमियल है, ये जीरो हो सकता है क्या? ऐसा लिखा हुआ है one upon one plus x square और ये लिखा हुआ है one upon one minus two x, ये जीरो हो सकता है क्या? कि गुरुजी इसका तो जीरो होने का सवाल ही पैदा नहीं होता, इसका मतलब कंटिन्यूअस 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 तो ये गया, ये गया काम से, ये जीरो हो जाएगा गुरुजी एक्स बराबर एक बटा दो पर। ठीक है क्या? सी ऑप्शन आपका राइट है। लो बच्चा बोलो फटाफट फटाफट से जवाब देना, क्या आपके पास इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा? क्या आपके पास, आपको चेक करना है वन पे, आप पहले ऐसे क्वेश्चन दिख जाएं, आप सबसे पहले कंटिन्यूटी चेक करना कौन से पॉइंटों पर, कि गुरुजी एक तो लिखा हुआ है यहाँ पर, एक लिखा हुआ है यहाँ पे, पहले तो एक पे चेक करूंगा, और एक पे चेक करोगे तो कितना आएगा, एक प्लस दो कितना, तीन। गुरुजी एक को इसमें लिखा तो चार माइनस एक कितना, तीन। बच्चा मेरे बताओ बराबर आया कि नहीं, ऊपर वाला नीचे वाला बराबर आ गया है? दोनों कमरों के अंदर जो गवाह से पूछताछ करी उनके गवाह सेम सबूत मिल रहे थे, बात बराबर है, बराबर है, और बात अगर बराबर है तो गुरुजी वन पर तो लिमिट का एग्जिस्टेंस है, कंटिन्यूअस है। बात करूं तीन की तो तीन को रखो गुरुजी यहाँ पे, तीन को रखो यहाँ पे, तीन को रखोगे तो कितना आएगा, बारह माइनस एक मतलब गुरुजी ग्यारह। तीन को यहाँ पे रखोगे आप, तीन को अगर आप यहाँ पे रखोगे तो कितना, नौ प्लस पाँच चौदह, बराबर आया क्या गुरुजी? नहीं, इसका मतलब गुरुजी ओनली कंटिन्यूअस एट एक्स बराबर वन पे, एक्स बराबर वन पे कंटिन्यूअस होगा, तीन पे नहीं होगा। ठीक है, आ जाओ फटाफट से, आंख बंद करके, कान बंद करके, नाक बंद करके इस सवाल का जवाब है।
अरे टाइम हो गया।
पेन टिकाना पड़ेगा? नहीं, पेन नहीं टिकाना, पेन खत्म ही नहीं करना। बोल दिया गुरुजी ने, बोल दिया मोड वाले फंक्शन वन टू थ्री फोर कितने भी आ जाएं, कितने भी आ जाएं, कंटिन्यूअस होगा। क्या होगा? कंटिन्यूअस। गुरुजी कंटिन्यूअस होगा, आंख बंद करके। कौन कौन से पॉइंटों पे चेक करते हैं? एक तो ये जो जहां जीरो होता है, एक तो x बराबर जीरो और x बराबर वन पे चेक करते हैं, ये तो चेक ही करते हैं, लेकिन चेक करो चाहे मत करो, ये तो कंटिन्यूअस ही होगा, कंटिन्यूअस होगा हंड्रेड परसेंट। वन और, है ना, कंटिन्यूअस होगा।
चेक ही मत करो, बोल दिया ना, विश्वास है कंटिन्यूस होगा, समझ गए। मोड वाले फंक्शन कितने भी आ जाए प्लस माइनस में। चलो जी बोलो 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 फटाफट से। एफ एक्स बराबर जी I F of x, एक बार रुक जाओ थोड़ी देर, एफ एक्स बराबर जी I F of x, बोलो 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 बोलो, नहीं बोलोगे? अरे मैं आवाज सुनना चाहता हूं यार, मैं तुम्हारी आवाज सुनना चाहता हूं, बोलो बोलो फटाफट से कि गुरुजी एवरी इंटीजर आ गया, गुरुजी है आ गया, ये तो भूलेंगे नहीं, इसको तो नहीं भूल सकते गुरुजी। हाँ बोलो, एफ एक्स बराबर tan x is discontinuous at, कौन से पॉइंट पर डिसकंटिन्यूअस है? देखते ही जवाब फेंक रहे हैं बच्चे, देखते ही। और यही हालत है, मैं कहता हूं कंटिन्यूटी के अंदर पेन टिकाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, इतने सॉलिड कॉन्सेप्ट है। टेन एक्स को क्या लिखोगे गुरुजी? साइन एक्स बटे कोस एक्स। और गुरुजी नीचे वाली टर्म कहाँ जीरो होती है? पाई बाई टू पे होती है रे, पाई बाई टू पे। बी ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है गुरुजी। चलो बच्चा, एफ एक्स बराबर एक्स माइनस मोड एक्स, कितना ही दे दे तू घुमा के पलटी दे देंगे। <laughs> हाँ क्या बात है भाई, क्या बात है बेटा। अगर ऐसा आ जाए तो ये तो ध्यान रखना, प्लस माइनस की बात करी है, अगर ऐसा आ जाए ना, ऐसा आ जाए तो ध्यान रखना ये डिसकंटिन्यूअस होता है। डिसकंटिन्यूटी वाले जो पॉइंट है ना उनके अंदर ये जरूर लिख लेना, ये क्या होता है, डिसकंटिन्यूअस होता है। कहाँ पे कि गुरुजी ये नीचे अंदर वाला जो जीरो होता है, जैसे ऐसा आ जाता है कई बार mod x minus a upon x minus a, ये भी डिसकंटिन्यूअस होता है। कहाँ पे, एक्स बराबर ए पर डिसकंटिन्यूअस होता है। डिवाइड में आ जाए तब की बात नहीं बताई मैंने, प्लस माइनस में आ जाए तब की। डिवाइड वाले में लिख लेना डिसकंटिन्यूअस होता कहाँ पे, जहां पे मोड के अंदर वाला जीरो होता है। तो इसका मतलब गुरुजी ये तो कंटिन्यूअस है एट एवरी पॉइंट पर, एवरी पॉइंट पर कंटिन्यूअस है ये तो। आगे वाला ये क्वेश्चन बनता है एनडीए के लेवल में, बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है, बहुत प्यारा। अब भाई साहब आपको क्या दे दिया इस क्वेश्चन के अंदर, आपको ये दे दिया कि ए और बी की वैल्यू निकालो, है ना, और आपको क्या बता दिया, कंटिन्यूअस भी है। जब कंटिन्यूअस बता देते हैं तो कौन कौन से पॉइंट पर बताया, एक एक एक, तीन बार लिखा हुआ है, तो एक को यहाँ पे लिखो, एक को यहाँ पे लिखो और एक को यहाँ पे, तीनों को बराबर कर दो। एक को अगर आपने यहाँ पे लिखा तो कितना आएगा, ए माइनस बी, और यहाँ पे बराबर कितना आया, दो। भाई बराबर करते हैं, बराबर करते हैं कंटिन्यूटी के लिए, लेकिन आपने पहले ही बता रखा है कंटिन्यूअस है, इसका मतलब बराबर होंगे, और बराबर है तो गुरुजी ए माइनस बी बराबर दो। वैल्यू पुट करो, कौन कौन सा सेट हो रहा है गुरुजी, दो माइनस जीरो, गुरुजी ये भी सेट हो रहा है, गुरुजी चार और दो रखा, गुरुजी ये भी सेट हो गया, गुरुजी ये रखा, ये भी सेट हो गया, ऑल ऑफ the above. तो आंसर कौन सा आ जाएगा मेरे भाइयों, आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन। आंसर क्या आ जाएगा, डी ऑप्शन। बात समझ में आई? ये ऐसा क्वेश्चन आता है ए और बी वाला एनडीए के एग्जाम में। आ गई बात दिमाग में, दिमाग में सेट कर लो बेटा बात को, बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है।
ठीक है, चलो जी, अब मेरे पास बेटा इतना टाइम नहीं है ना, वक्त मेरे को इजाज़त नहीं देता। कभी अगर आपसे मैराथन की क्लास में लगवाऊंगा ना तो बाकी के जो बच्चे भी क्वेश्चन है ना उस क्लास में करवाऊंगा। लेकिन आप प्यार एंड सपोर्ट तो आजकल यार बहुत कम देते हो, हैं? प्यार में कमी, क्योंकि लाइक में भी कमी है अभी बच्चे। अरे शादी में जाते हो, लड़की की शादी में तो कन्यादान करके आते हो, <laughs> यहाँ पे आओ तो बस आप केवल लाइक कर दिया करो, कन्यादान की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलो मिलता हूँ आपसे अगली क्लास में। अगली इंग्लिश की क्लास आ रही है अपनी 2 पीएम वाली क्लास में, आर एस अग्रवाल बुक का सॉल्यूशन कोनिक सेक्शन। ठीक है, याद रखना, आ जाना ना दो के। ठीक है, all the best, love you guys.